इस मुश्किल समय में, इतनी परिश्ठानी में, लोग इसे आने से भूल सकते थे, इसके उपेक्षा कर सकते थे, लेकिन इसके विपरित, लोगों में योग का उच्छा और बड़ा है, योग से प्रेम बड़ा है, पिछले डेड़ सालों में, दुनिया के कोने कोने में, लाखों नए योग साधग बने हैं, योग क्या जो पहला परियाए, सैयम और अनुसाजन को कहा गया है, सब उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी कर रहे हैं, साथियों, जब करोना के अद्रिश्य बड़े, सैयम और अनुसाजन को कहा गया है, सब उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी कर रहे हैं, साथियों, जब करोना के अद्रिश्य बड़े, और इस अद्रिश्य बड़े दुनिया में जब दस्तक दी थी, तब कोई प्रिदेश, साधनों से, सामर्त से, और मान से कवस्ताई, इसके लिए तैयार नहीं था, मुझे ने देखा है, कि ऐसे कठीन समय, योग आत्म बल का बड़ा मध्यम बना, योग ने लोग ये भरोसा बढ़ाया, कि हम इस बिमारी से लड़ सकते हैं, मैं फ्रन्ट लाइन वारियर से, डॉक्टर से बात करता हूँ, तो मुझे बताते हैं, कि कोरोना के खिलाब लड़ाई में उन्होंने, योग को भी अपना सुरक्षा कवच बनाया, डॉक्टरों ने योग से खुद को भी मजबुत आ, और अपने मरीजों को, जल्दी स्वकर करने में इसका उत्योग भी किया, और आज, अस्पतालों से ऐसी कितनी तस्वीर आती है, जहां डॉक्टर्स, नर्सेज, मरीजों को योग सिखा रहे हैं, तो कहीं मरीज, अपना अनुभ़जा कर रहे हैं, प्राणायम, अनुलोम्यों, जैसे ब्रितिंग एक्सराइज यह हमारे रेस्पिरेटरि सिस्टिम को इतनी ताकत मिलती हैं, ये भी दुनिया के विश्ग्य खुद बता रहे हैं, साथियों, महामिल संत, स्री त्यूबलु वर्जी ने कहा, नोई नाडी, नुमुत्नल नाडी, हदू तनिकुम वाय नाडी, वाय पच्चे यलव, अगर कोई बिमारी है, तो उसे डायोगनाइज करो, उसकी जड़ तक जाओ, बिमारी की वज़े क्या है, ये पता करो, फिर उसका इलाज सुनिश्चित करो, योग यही रास्ता दिखाता है, अज, मेडिकल साइंस भी, उपकारके साथ, हीलिंग पर भी, उतना ही बल देता है, और योग, हीलिंग प्रोसेस, उपकारक है, मुझे संतोस है, कि आज, योग के इस पहलू पर, दुनिया भर के विशेसग्य, अनेक प्रकार के साइंटिफिसल्ट भी कर रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं, साथ्योग काल में, योग से हमारे शरील को होने वाले फाइदों, हमारी इम्मिनिटी पर पढ़ने वाले कारात्मक प्रभावों पर, कई स्टडीज हो रही हैं, कल हम देखते हैं, कई स्कुलों में, ऑनलाइन क्लासिज की सुरुवात में, बच्चों को योग प्रानायम राया जा रहा है, ये प्राना से मुकाबले के लिए भी बच्चों की शारीक रूप में तयारी कर रहा है, साथियों, भारत के रूशियों ने हमें सिखाया है, व्यायामात लबते स्वास्तम, दिर्ग आयुशम बलं सुख़ग, आरोग्यम परमं भाग्यम, सुथम सरवार्त साधनम, अर्थात, योग व्यायां से हमें अच्छा स्वास्त मिलता है, सामर्थ मिलता है, और लंबा सुखी जीवन मिलता है, हमारे लिए स्वास्त ही सबड़ा भाग्य है, और अच्छा स्वास्त ही सभी सफलताओं का माध्यम है, भारत के रूशियों ने भारते जब भी स्वास्त की बात की है, तो इसका मतलब केवल करते हैं, ध्यान करते हैं, दूसरी योगिक क्रियते हैं, तो हम अपनी अंतर चेतना को अनुभव करे हैं, योग से हमें ये अनुभव होता है, कि हमारी विचार शक्ती, हमारा अंतरिक सामर्थ, इतना ज़्यादा है, कि दुनिया की कोई परेशानी, कोई भी इन्विटी, हमें तोड नहीं सकती, योग हमें स्ट्रेश से स्ट्रेंथ की और, और नेगेटिविटी से क्रियेटिविटी का रास्ता दिखाएं, योग हमें अवसात से मंग और प्रमात से प्रसात तक ले जाता है, friends, yoga tells us that so many problems might be out there, but we have infinite solution within ourselves, we are the biggest source of energy in our universe, we do not realize this energy because of the many divisions that exist, at times the lives of people exist in silos, the divisions reflect in the overall personality as well, the ship from silos to union is yoga, a proven way to experience, a realization of oneness is yoga, I am reminded of the verse of the great Gurudev Tagore said, and I quote, the meaning of our self is not to be found in its separateness from God and others, but in the ceaseless realization of yoga, of union, unquote. The mantra of Vasudhev Kutum Kam, which India has learned since ages, is now finding global access. We all are praying for each other's being. If there are threats to humanity, yoga often gives us a way of holistic health. Yoga also gives us a happier way of life. I am sure yoga will continue playing its preventive as well as positive in health care of masses. इस्तियों, जब भारत ने United Nations में अंतराश्ची योग दिवस का प्रस्ताव रखा था, तो उसके पीछे यही भावना थी, कि यह योग विज्ञान पूरे भिश्व के लिए सुलब हो. आज इस दिशा में भारत ने United Nations, WHO के साथ मिलकर एवर महत्वपूर्ण कदम उठाया है. अब विश्व को एम योगा, एम योगा एप की शक्ति मिलने जा रही है. इस एप में कॉमन योगा प्रोटोकॉल के आधार, योग प्रशिक्षन के कई वीडियोज, दिवाची अलग अलग भाशाओं में उपलब्द होंगे. ये आधिक टेक्नोलोजी और प्राचीन विज्ञान के फ्यूजन का भी एक बहत्रिन उधारन है. मुझे पूरा विश्वास है, एक योगा एप, योग का विस्तार दुनिया भर में करने, और वन वर्ड, वन हे प्रयासों को सफल बनाने में बड़ी भूमी का निभाए. साथियों, गीता में कहा गया है, तम बिद्धा दुख, संयोग योगम, योगस संगित्तम, अर्था, दूखों से वियोग को, मुक्ति को ही योग कहते हैं. सब उस साथ लेकर चलने वाली मानवता कि ये योग यात्रा हमें ऐसे ही अनवरत आगे बनी हैं. चाहे कोई भी स्थान हो, कोई भी प्रिती हो, कोई भी आयू हो, हर एक के लिए योग के पास कोईने कोई समाधान जरूर है. आज विश्व में योग के प्रती, जिग्यासा रखने वालों के संख्या बहुत बढ़ रही हैं. देश-विदेश में योग प्रतीनों के संख्या में भी बृद्धी हो रही हैं. ऐसे में योग का जो मुल्भुत तत्व ग्यान है, मुल्भुत सिधान है, उसको कायम रखते हुए, योग जन जन तक पहुँचे, अविरत पहुँचे, निरंतर पहुँचे, ये कार्य आवशक है. और ये कार्य योग से जुड़े लोगों को, योग के प्रचारियों को, योग के प्रचारकों को साथ मिलकल करना चाहिए. हमें खुद भी योग का संकल्प लेना है, और अपनों को भी इस संकल्प से जोड़ना है. योग से सहयोग तक का ये मत्र हमें एक नए भविश्य का मार दिखाएगा, मानवता को ससक्त करेगा. इनी शुब कामनाओं के साथ, आज आंतराष्टिय योग दिवस पर पूरी मानव जाद को, आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाओं, बहुत बहुत धन्यवाद. तो अभी आप प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को सुन रहे थे, जिन्होंने आज योगा दिवस के मौके पर जनता को संबोधित किया है. आपको बता दे कि आज सात्वा अंतराष्टिय योगा दिवस 2021 मनाय जा रहा है. इसी कड़ी में आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने जनता को संबोधित किया, साथ ही योगा से होने वाले फायदों के बारे में भी जानकारी दी. आपको बता दे कि पीम नरेंद्र मोधी ने अभी योगा दिवस की लोगों को शुब कामनाय दी, साथ ही लोगों से अपील की कि वे साल घर में रहकर ही योगा करें और योगा को अपने जीवन का एक मुख्य आधार बनाए. आपको बता दे कि आज साथ्वा योगा दिवस मनाय जा रहा है जिसकी ठीम रखी गई है विद्दा योगा बीए ठोम. आपको बता दे कि आज साथवे योग दिवस के मौके पर प्रधान मंतरी नरिंद्रमोदी ने अभी जनता को संबोधित किया है जहां उन्होंने योग से होने वाले फायदों के बारे में लोगों को अफगत कराया है साथ ही उन्होंने लोगों से अपील की है कि वे भी घर पर रहकर सुर्ट रहकर योगा को अपने जीवन में अपनाएं आपको बता दे कि प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी ने अभी अपने संबोधन में योगा और योगा से होने वाले महत्वों के बारे में विस्तार से जानकारी दी उन्होंने साफ तोर पर कहा कि योगा हमारे जीवन में बहुत ही अधिक महत्वों रखता है वो हमें आध्यात्म की और ले जाता है ऐसे में जरूरी है कि हम सभी लोग योगा करे उन्होंने योगा के इतिहास के बारे में भी जानकारी दी जहां उन्होंने बताया कि किस प्रक पात्वी थी और आज के